चल commerce guruji पर और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ खूब सारी अपडेट के बारे में। सबसे पहली अपडेट मैं बताऊंगा Compartment एग्जाम की, क्योंकि काफ़ी दिनों से बच्चों के मेरे पास लगातार क्वेश्चन आ रहे थे कि सर एक रेगुलर एक ऐसा अपडेट बता दीजिए जो हमारे पास बात चल रही है। Compartment update ये है बेटा कि जो हमारी सीबीएसई थी उसने कुछ दिनों पहले एक नोटिफिकेशन इशू करा था, जिन्होंने उन, उनका साफ कहना है कि सीबीएसई जो आपके कंपार्टमेंट के एग्जाम है वो कंडक्ट करवाएगी ही करवाएगी। अब मामला क्या हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में करीब करीब 900 प्लस स्टूडेंट्स ने पिटीशन फाइल करी है अगेंस्ट सीबीएसई डिसीजन और कहा है सुप्रीम कोर्ट से कि जो सीबीएसई का ये डिसीजन है इस पर एक बार अपने विचार रखिए। जो स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया है उन्होंने भी ये बात को रखा है कि केसेस को बढ़ते हुए देखकर, और उन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि जो हमारे बिहार बोर्ड है उन्होंने अपने Compartment एग्जाम कैंसिल कर दिए हैं तो सीबीएसई क्यों नहीं कर सकती, और काफ़ी सारे रीज़न दिए हैं एज पर स्टूडेंट सेफ्टी के हिसाब से। तो अभी तक इस पर कोई एक फैसला नहीं आया है, चांसेस बने हुए हैं, सीबीएसई ने अपना डिसीजन बता दिया। अब सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो एज बेटा मैं भी रिक्वेस्ट यही करूँगा कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, जैसे मालूम है ट्विटर पर अभी आपका ट्विटर पर काफ़ी सारे ट्रेंड चल रहे हैं हैशटैग के against cbse compartment exam, cancel compartment exam, shame on CBSE type कुछ ऐसे चल रहे हैं। तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा आप कंप्लीट करो, करो शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, तो आपके लिए भी बेनिफिट है। मैं भी कहूँगा बेटा, मैं भी आर्ग्यू करूँगा कि प्लीज़ ये आपके Compartment एग्ज़ाम ना हो तो ज़्यादा बेटर है सेफ्टी को देखते हुए। तो अगर आप भी मेरे सपोर्ट में हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ाना ताकि सब लोग पहुँचाएँ आगे। दूसरी बात करूंगा मैं School reopening के ऊपर। School reopen कब हो रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बातें बता दूं बेटा। देखो, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कंपार्टमेंट की वजह से कुछ नहीं सोच पा रहे क्योंकि उनका तय नहीं है आगे क्या करना है, कैसे करना है। बेटा आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज निकाले हुए मैंने और उनकी फ़ीस भी ज़्यादा चार्ज नहीं है। टैली सीखने के लिए है, टैक्सेशन प्रो सीखने के लिए है, स्टॉक मार्केट कोर्स सीखने के लिए है, जीएसटी कोर्स सीखने के लिए। इन सभी को अगर आपको ज्वाइन करना हो तो ये बेटा मेरा Whatsapp नंबर है, जल्दी से जल्दी आप चाहो तो ज्वाइन करना ताकि आपको एक बेटर कोर्स सीख सको, ताकि उसकी आपको जॉब में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट रहे। दूसरी चीज़ बेटा, मैंने एक कॉमर्स का मीम चैनल बनाया है इंस्टाग्राम पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, प्लीज़ आप सभी उसे वहाँ जाकर फॉलो कर देना इंस्टाग्राम पर। वहाँ पे हमें कॉमर्स से रिलेटेड बहुत बहुत अच्छे अच्छे मीम जोक्स मिलेंगे आपको, ताकि आपका माइंड एकदम चेकआउट रहे, है ना। और जिन्होंने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो कर ही देना।
School reopening पर फैसला एक सितंबर से पहले आ सकता है कि School reopen कैसे करे जाएंगे। जहाँ तक चांसेस ऐसे बन रहे हैं कि सेक्शन बाय सेक्शन, जैसे मान लो आपके चार सेक्शन है क्लास में, तो ए और सी सेक्शन कुछ दिन आएंगे और बी और डी सेक्शन कुछ दिन आएंगे। Teacher lump sum thirty three percent teachers के साथ वर्क करना पड़ेगा, लेकिन अभी इस पर कोई फाइनल डिसीजन नहीं है, लेकिन चांसेस हैं कि पंद्रह से लास्ट सितंबर तक आपके School reopen हो सकते हैं। दूसरी चीज़, कुछ बच्चे परेशान हैं जो ट्वेल्थ पास आउट हैं लेकिन एडमिशन के लिए उन्हें दिक्कत है। उन्हें एडमिशन में ये दिक्कत है कि भाई अभी कॉलेज कब से खुलेंगे, एडमिशन लेट नहीं हो जाए। तो बेटा सितंबर से लेके दिसंबर तक आपके एडमिशन चलेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि at last in December university form भरे जाते हैं तो तब तक आपका एडमिशन होना पॉसिबल रहता है। प्लस ट्वेल्थ वाले बच्चे जो आफ्टर ट्वेल्थ भी बेटा मैंने बताया जिन कोर्सेज के बारे में, उन्हें एक बार रेफर करना, उन्हें देखना, और कहीं और से करोगे आप तो बेटा बहुत ही ज़्यादा हाई फीस चार्ज होती है और मैं नहीं चाहता किसी बच्चे का ज़्यादा नुकसान हो। प्लस जो बच्चे बीकॉम और बीबीए कर रहे हैं तो उनकी भी क्लासेस स्टार्ट हैं। अगर आप उन क्लासेस को लेना चाहें, चाहे आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो, चाहे आप इनकी क्लासेस लेना चाह रहे हो, चाहे आप कैट की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो या किसी गवर्नमेंट जॉब की, तो उनकी भी मेंबरशिप अवेलेबल है। बेसिकली मेरे हिसाब से जितना मुझे अपडेट पता था वो ये है, हो सकता है विद इन सेवन डेज या टेन डेज कोई एक मजबूत फैसला आ जाए कि आपके पेपर कंडक्ट होने या नहीं होने। मैं तो बेटा हाथ जोड़कर सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ के पेपर कैंसिल हो जाए, ताकि बच्चे आगे के बारे में सोचें कैसे करना है, क्या करना है, है ना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना, और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब।